देखो ये सवाल भी ठीक लास्ट सवाल जैसा ही है, ठीक है। अ, आना चाहिए था कायदे से टेंथ क्लास के सिलेबस में, ठीक। थोड़ा ट्रिकी है, थोड़ा सा स्पार्क है, ध्यान दोगे ऑब्जर्वेशन स्किल्स पर अगेन तुम्हारा बेस्ड है। ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, देखो दे रखा है, इस quadratic expression does not have distinct real roots, does not have distinct real roots, इसका मतलब क्या है, ध्यान दोगे, इसके दो मतलब हो सकते हैं तुम्हारे पास। पहला केस वन है ना, ऐसा हो सकता है तुम्हारे पास does not have distinct real roots, इसका मतलब ये जो इसका कर्व है ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस को दो अलग-अलग सेपरेट पॉइंट्स पर नहीं कट कर रहा है, ठीक है क्या। इसका ये भी मतलब हो सकता है तुम्हारे पास, है ना, ये भी मतलब हो सकता है ऐसा, ठीक है क्या, है ना। डिस्टिंक्ट रियल रूट्स अगर नहीं है, इसका मतलब the curve of this function is touching the horizontal axis, ठीक है क्या। कर्व है ना, इसका मतलब कैसा है, curve is touching the horizontal axis. अब टच तो यार टच करके ऊपर भी जा सकता है, है ना, नीचे भी जा सकता है, दोनों केसेस उठा लिए मैंने, ठीक है क्या। तो यहाँ कैसा है, ऐसा, समझ गए क्या, ऐसा है, क्लियर है, है ना, ऐसा हो जाएगा। और यहाँ पर कैसा है, ये चीज़ ऐसी हो जाएगी। अच्छा, ऊपर वाले केस में देखो, ऊपर वाले केस में तुम्हारे पास जो फंक्शन है that is, है ना, always greater than equal to zero, और यहाँ पर देखो जो फंक्शन है that is always less than equal to zero. अच्छा खैर, अभी मेरे को इसका निपटना पड़ेगा कि केस वन है कि केस टू है। तो if a x square plus b x plus c equals to zero, ठीक, तो अगर यहाँ मैं देखूँ इस Quadratic Function की अगर बातचीत चल रही है तो अगेन वही अपना एफ ऑफ ज़ीरो देखो क्या है तुम्हारे पास, है ना। जो मेरे पास Quadratic Function है that is a x square plus b x plus छः, एफ ऑफ ज़ीरो को देखो तुम कितना है, छः, which is positive. अब मेरे को बताओ केस टू का भी हो सकता है क्या? ये चीज़ देखो ज़रा ध्यान से, ये चीज़ देखो ज़रा ध्यान से। अब केस टू कभी पॉसिबल नहीं है, this is not possible, है ना। अगर तुम देखो ज़ीरो कहीं ना कहीं हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर होगा, समझ गए, वो पॉजिटिव है। तो यहाँ इस केस के साथ, है ना, इसके साथ तो वो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि this curve, this function can not produce a positive value, ठीक है क्या। तो एक्स इक्वल्स टू ज़ीरो पर मेरे पास तो मेरा Quadratic Function positive value produce कर रहा है, इसका मतलब केस टू तो किसी सूरत हाल में पॉसिबल ही नहीं है, समझ गए।
भाई एक भी वैल्यू के लिए अगर पॉजिटिव वैल्यू ये फंक्शन प्रोड्यूस कर रहा है, कौन सी वैल्यू के लिए, for x equals to zero the function is producing positive value, है ना, फॉर एक्स इक्वल्स टू जीरो, है ना, f x is producing, f x produces, है ना, अ पॉजिटिव आउटपुट, ठीक है क्या, पॉजिटिव आउटपुट, है ना, which is not possible for case two, ठीक है क्या। तो इसका मतलब case one is the correct case, ठीक है क्या, ये पॉसिबल है, इनफैक्ट यही हो भी रहा है, ठीक है। अब बड़े ध्यान से देखो, थ्री ए प्लस बी तुम कैसे जनरेट करोगे, ठीक, थ्री ए प्लस बी कैसे जनरेट किया जा सकता है, तो three A plus B directly तो तुम ऐसा उठा नहीं पाओगे। एक्स को देखो, अगर तुम तीन अगर रखते हो, समझे क्या, एफ एक्स जैसे अगर मेरे पास है, कितना है f x, A x square plus b x plus c है, ठीक है क्या, ऐसा, तो एक्स को अगर तुम तीन रखते हो, ठीक है क्या, तो ये भी समझ लो कि एक्स को तीन रखने के पहले थोड़ी सी जद्दोजहद मुझे करनी पड़ी थी, है ना, तो वो अभी मैं स्किप कर रहा हूँ वो चीज़ें, ठीक है क्या। तो अभी तुम्हारे सामने क्योंकि डायरेक्ट एकदम मतलब उसका जो वर्कआउट है, मेरा अटेम्प्ट है, वो चीज़ आ रही है, तो अभी वो मेरे एफर्ट्स थोड़े से इसमें मिसिंग है, लेकिन मुझे थोड़ा दम लगा था, ठीक है, ये मैं बता दूँ, थोड़ा ज़्यादा भी नहीं। तो एक्स इक्वल्स टू थ्री जैसे तुम इसमें पुटअप करोगे देखो क्या आएगा, nine a plus three b plus छः, ये चीज़ आ रही एफ ऑफ थ्री, है ना, ये है। अब मुझे पता है कि किसी भी इनपुट के लिए फंक्शन कैसा रहेगा, हमेशा greater than equal to zero रहेगा, ये तो पक्की बात है। मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, समझ गए क्या, किसी भी इनपुट के लिए for any sort of input तुम यहाँ देख सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शन क्या होगा, ज़ीरो होगा, है ना। बाकी तो हर इनपुट पे देख ही सकते हो कि फंक्शन की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव है। क्लियर है बात? अच्छा, तो उसी के लिए मैं यहाँ पर इस इनइक्वालिटी का प्रयोग कर रहा हूँ, समझ गए क्या? अच्छा, अब जैसे ही तुम ये चीज़ करोगे देखो यहाँ पर क्या जनरेट होगा, three times three a plus b, और थ्री ए प्लस बी ही चाहिए था मेरे को, प्लस छः is greater than equal to zero, तो थ्री ए प्लस बी है ना, इसका मतलब plus two is greater than equal to zero, minus two अगर दोनों साइड ठोको तो क्या हो जाएगा, three a plus b is greater than ऐसा, ठीक है क्या। इसका मतलब थ्री ए प्लस बी की जो मिनिमम वैल्यू है ना, वो कितनी है तुम्हारे पास, दो। और यही चीज़ तुमसे एक्चुअल में पूछी भी गई है, देखो ज़रा ध्यान से, you have been asked what is the least value of three a plus b, समझ गए क्या, what is the least value of three a plus b. तो पूरा दम जो एक्चुअल में लगा है, मैं बता रहा हूँ तुम्हें, x equal to three put up करने में लगा है, जो कि इंड्यूस हो जाता। जितना क्विकली यहाँ पर मैंने करते हुए दिखाया तुम्हें, इतना क्विकली एक इंसान से बने ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो इस चीज़ को करने में भेजा लगता है और पज़ल की तरह ही है ये सवाल, पज़ल की तरह, पूरा मैथमेटिक्स ही पज़ल की तरह। वैसे तो ऑब्जर्वेशन स्किल अगर नहीं है तो फिर क्या बोलेंगे फिर। हाँ, ये चीज़ें चाहे एक इंसान कितना भी पढ़ ले, ये चीज़ें एक इंसान कितना भी पढ़ ले, कितना भी केसेस रट ले, कितना भी कुछ कर ले, अगर इन चीज़ों की ऑन फील्ड अगर उसकी प्रैक्टिस अगर नहीं है इस तरह के सवालों में, तो उसको लगा नहीं पाएगा एक्चुअल में एग्जाम में, समझ रहे हो। अभी क्लियर है कि सिलेबस जल्दी ख़त्म करना क्यों ज़रूरी है। सिलेबस तुम जितना जल्दी ख़त्म करोगे सो that इस तरह के सवालों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा तुमको वक्त मिलेगा, ब्रेन ज़्यादा से ज़्यादा चला चुके रहोगे तो, अ, स्टेटस अच्छा रहेगा, समझ गए। तो इस तरह के सवालों में भेजा तुम कैसा लगा चुके रहोगे तो अच्छी बात है, बना तो अच्छी बात है बढ़िया से, और बनना ही है वैसे, ज़्यादा प्रैक्टिस अगर करोगे तो चीज़ें रिपीटेटिव रहती है, ठीक है। तो ये मेरा आंसर हो जाएगा फिर, ठीक है। मिनिमम वैल्यू है ना, minimum value of three A plus B will be equal to minus two, this will be your answer, ठीक है, ये आंसर होगा मेरा, ओके।